हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? बच्चों, लास्ट डे हमने क्या पढ़ा था? हमने input device and output device पढ़ा था, ठीक है। आज हम उससे आगे पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे यहाँ पे प्रोसेसिंग डिवाइस और यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है processing device and storage device. तो देखिए यहाँ पे प्रोसेसिंग डिवाइस है। तो बच्चों देखिए प्रोसेसिंग डिवाइस में आपकी एक ही डिवाइस आती है जिसे आप कहते हैं सीपीयू, ठीक है। सीपीयू की फुल फॉर्म है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। क्या है बच्चों प्रोसेस सीपीयू की full form? Central processing unit, ठीक है। तो ये आपका क्या है यहाँ पे, ये है आपकी प्रोसेसिंग डिवाइस, क्योंकि ये क्या करता है, ये प्रोसेस करता है, पूरे कंप्यूटर को कंट्रोल करता है, ठीक है। मतलब अगर यहाँ पे आप कंप्यूटर को ऑन करने से लेके ऑफ करने तक जो भी काम करते हैं वो सब यहाँ पे सीपीयू का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है आपका, ये है आपका प्रोसेसिंग डिवाइस। नेक्स्ट आपका है स्टोरेज डिवाइस। तो स्टोरेज डिवाइस में देखिए कुछ डिवाइसेस हैं। अब स्टोरेज, स्टोरेज का मतलब क्या हो गया कि स्टोर करना, ठीक है, सेव रखना। जैसे यहाँ पे क्या है, hard disk, floppy disk, CD, DVD, RAM, ROM. अब सबसे पहले समझते हैं स्टोरेज क्या होता है, स्टोर का मतलब क्या होता है। देखो बेटा, अभी तो चलिए UKG क्लास तो फिर भी एक बार स्कूल गई है, LKG क्लास तो स्कूल अभी तक आई ही नहीं है, ठीक है। फिलहाल LKG वाले बच्चे आंगनबाड़ी गए होंगे या कहीं भी पढ़ाई लिखाई तो की होगी। तो देखो वहां पे क्या है बेटा, जब आप आंगनबाड़ी जाते थे या UKG क्लास के बच्चे अपने LKG क्लास में स्कूल जाते थे तो आप लोग स्कूल बैग लेके चलते थे ना। स्कूल बैग क्यों लेके जाते थे? क्योंकि उसमें आपकी बुक, नोटबुक, आपकी पे, आपकी पेंसिल, इरेजर, शार्पनर, ठीक है, ये सब चीजें क्या रहे, सेफ रहे, ठीक है, इसीलिए लेके जाते थे ना। उसी तरह से यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस होता है कंप्यूटर में, ठीक है। तो बैग के, बैग का काम क्या होता है, वो आपके सभी कॉपी, किताब, पेन, पेंसिल सबको क्या होता है, सेफ रखता है ना बैग के अंदर। उसी तरह से यहाँ पे हमारे जो ये स्टोरेज डिवाइसेस हैं, ये भी हमारा जो भी हमारा काम होता है ना, जो भी हमने काम किया होता है, डेटा होता है, उसे इन पे सेव करके रखता है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क में भी डेटा सेव रखते हैं, ठीक है। हार्ड डिस्क का काम क्या होता है, इसमें हम बहुत सारा डेटा सेव रखते हैं। लेकिन अगर आपको सपोज ऐसा हो गया कि कभी कोई काम है मेरा जो मेरा काम जरूरत की चीज नहीं है, जैसे आपने पेंट एप्लीकेशन में कुछ काम किया और वो गलत बन गया, लेकिन आपने सेव कर रखा है, ठीक है, अपने कंप्यूटर में सेव कर रखा है और वो कहाँ हार्ड डिस्क में सेव है। तो अगर आप चाहते कि नहीं चाहिए, हार्ड डिस्क में हमेशा सेव रहेगा वो, लेकिन अगर आप जब तक आप उसे डिलीट नहीं करेंगे ना उससे, तब तक वो उसी में रहेगा। अगर डिलीट कर देंगे परमानेंटली डिलीट, तो मतलब फिर वो डिलीट हो जाएगा, तब वो आपको कभी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पे फ्लॉपी डिस्क है, ये भी आपकी क्या है यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस है, ये भी यहाँ पे बहुत सारा डेटा स्टोर करती है। ये पहले अभी भी यूज होती है बट पहले ज्यादा चलती थी, ठीक है, अभी भी इसे हम यूज कर सकते हैं, यूज करते हैं। C D DVD, C D DVD क्या होता है, जैसे होता है शादी की कैसेट देखी होगी, ये गानों की ऐसे गोल होती है, गोल होती है और बीच में ऐसा होल बना होता है, ठीक है, तो वो छोटी सी होती है, ठीक है, तो वो होते हैं सी डी डीवीडी। तो वो भी क्या है हमारे स्टोर करने का काम आता है, उसमें भी हम अपना डेटा स्टोर कर सकते हैं, ठीक है, बहुत सारा डेटा आप उसमें स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है RAM, R A M RAM. RAM आपका होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो इसका काम क्या है, ये क्या करता है आपका, जैसे ये कैसा होता है, रीडेबल और राइटेबल दोनों होता है और काम आपका स्टोर भी करता है, ठीक है। मतलब इसमें क्या होता है कि जैसे अगर आपने कोई भी काम सेव किया है, रैम में अगर सेव किया है, तो उसमें क्या होता है कि आप काम को क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, लिख सकते हैं, मतलब उसी उसी काम में चेंजेस भी कर, पढ़ भी सकते हैं उसे और उसमें चेंजेस भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कोई आपने स्पेलिंग में कोई गलती कर दी तो उसे चेंज कर सकते हैं। उसी तरह से रोम रीड ओनली मेमोरी, इसका देखो नाम से ही आपको पता चल रहा है रीड ओनली, रीड ओनली का मतलब केवल पढ़, केवल पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस, इसमें भी क्या होता है, इसमें आप डेटा को सेव करते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है कि आप इसमें केवल डेटा को केवल इस, पढ़ सकते हैं। आप इसमें कुछ, जैसे अगर आपने सपोज रोम की स्पेलिंग वहां पे गलत लिख दी, आपने यहाँ पे आर ओ यू एम कर दिया तो गलत हो गया ना, तो आप इस यू को हटा नहीं सकते यहाँ से, समझ आ गया। तो ये होता है रोम। तो ये सभी आपकी स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है। और भी बहुत सारी है, वो जब बड़ी क्लास में जाएंगे तब आपको बताएंगे, ठीक है। फिलहाल के ये स्टोरेज डिवाइस है आपकी, ठीक है बच्चों। तो ये ध्यान से पढ़ेंगे और इसे नोट डाउन करेंगे, याद भी करेंगे ये सब, ठीक है। Okay, thank you.